हेलो नमस्कार everybody, welcome to exam Soch YouTube channel पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Indian polity का सेकंड चैप्टर, और सेकंड चैप्टर है हमारा संविधान की प्रस्तावना यानी कि प्रियम्बल को इस वीडियो में हम कंप्लीट तरीके से पढ़ने वाले हैं। और यकीन मानिए दोस्तों, इस वीडियो को देखने के बाद आपको प्रियम्बल के बारे में अलग से पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगी। कंप्लीट वीडियो है ये प्रस्तावना की, इसको पढ़ने के बाद आपको अलग से पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगी। दोस्तों इसका फर्स्ट चैप्टर संविधान सभा का वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, अगर आपने उसे नहीं देखा है तो उसे आप ज़रूर देखिएगा। उस वीडियो की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और दोस्तों ये वीडियो आपके सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे आप SSC, CGL, MTS, Delhi police, UP police, Bihar police या फिर रेलवे एग्जाम, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए फिर दोस्तों आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों, हमारा पहला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान सभा में, भारतीय संविधान में उद्देशिका का विचार किस देश के संविधान से लिया गया है? उद्देशिका का जो विचार है ये किस देश के संविधान से लिया गया है? यूएसए अमेरिका के संविधान से उद्देशिका का विचार भारतीय संविधान में लिया गया है, अमेरिका के संविधान से। अगला प्रश्न, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय संविधान में उद्देशिका की भाषा किस देश के संविधान से ली गई है? तो उद्देशिका यानी कि प्रियम्बल की जो लैंग्वेज है वो किस देश के संविधान से अपनाई गई है? ऑस्ट्रेलिया के संविधान से अपनाई गई है दोस्तों। और ऑस्ट्रेलिया के संविधान से और क्या लिया गया है? तो समवर्ती सूची को लिया गया है। समवर्ती सूची को भी ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ही भारतीय संविधान में लिया गया है। ऑस्ट्रेलिया के संविधान से समवर्ती सूची भी ली गई है। और रूस के संविधान से क्या लिया गया है? मौलिक कर्तव्य लिया गया है दोस्तों। मौलिक कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य जो है ये रूस के संविधान से लिए गए हैं। मौलिक कर्तव्य कहाँ से लिए गए हैं? मौलिक कर्तव्य रूस के संविधान से लिए गए हैं। मौलिक कर्तव्य रूस के संविधान से लिए गए हैं। अगला प्रश्न, संविधान की उद्देशिका में अब तक कितनी बार संशोधन किया गया है? संविधान की उद्देशिका में अब तक एक बार संशोधन किया गया है दोस्तों, केवल एक बार संशोधन किया गया है। 1976 में बयालीसवां संविधान संशोधन फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के द्वारा संविधान की उद्देशिका में पहली बार संशोधन किया गया और समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता शब्द जोड़े गए। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान की उद्देशिका में संशोधन किस संशोधन अधिनियम में किया गया था? तो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट था, बयालीसवां संविधान संशोधन था जो 1976 में किया गया था। और इसे दोस्तों लघु संविधान भी कहा जाता है। इसे लघु संविधान भी कहते हैं क्योंकि इसके द्वारा संविधान में बहुत से व्यापक परिवर्तन किए गए थे। उद्देश्य बयालीसवां संविधान संशोधन जो है इसके द्वारा मौलिक कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया था। मौलिक कर्तव्यों को भी संविधान में जोड़ा गया था। मौलिक कर्तव्यों को भी, मौलिक कर्तव्यों को भी संविधान में जोड़ा गया था बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा 1976 में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हम भारत के लोग शब्दों का प्रयोग भारतीय संविधान में कहाँ से लिया गया है, कहाँ पर किया गया है दोस्तों? हम भारत के लोग शब्दों का प्रयोग जो है भारतीय संविधान में कहाँ पर किया गया है? संविधान की प्रस्तावना, संविधान की प्रियम्बल में किया गया है। किसने प्रस्तावना को संविधान की आत्मा कहा है? संविधान की आत्मा कहा है दोस्तों प्रस्तावना को ठाकुर दास भार्गव ने। ठाकुर दास भार्गव ने सर्वप्रथम प्रस्तावना को संविधान की आत्मा कहा था, प्रियम्बल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने प्रस्तावना को पहचान पत्र कहा है? तो एन ए पालखीवाला है दोस्तों, एन ए पालखीवाला हैं जिन्होंने कहा है प्रस्तावना को पहचान पत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने प्रस्तावना को संविधान की जन्म कुंडली कहा है? जन्म कुंडली कहा है के एम मुंशी ने। के एम मुंशी ने इसे जन्म कुंडली कहा है संविधान की। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? संविधान की आत्मा, उद्देश्य का और प्रस्तावना दोनों कहलाते हैं, ये दोनों एक ही नाम है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, भारत के संविधान की प्रस्तावना किन शब्दों से शुरू होती है? भारत के जो संविधान की प्रियम्बल है ये हम भारत के लोग शब्दों से शुरू होती हैं। हम भारत के लोग शब्दों से भारतीय संविधान की प्रस्तावना शुरू होती है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना संशोधित संस्करण है, तो उद्देश्य प्रस्ताव का ही संशोधित रूप है भारतीय संविधान की प्रस्तावना, जिसे पंडित जवाहरलाल नेहरू ने तेरह दिसंबर तेरह दिसंबर 1946 को संविधान सभा में पेश किया था। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, जो कि भारत के पहले प्राइम मिनिस्टर थे। संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव निम्न में से किस एक के द्वारा प्रस्तुत किया गया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा पेश किया गया था उद्देश्य प्रस्ताव कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली में। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में लिखित हम भारत के लोग शब्दों का अर्थ क्या है? हम भारत के लोग जो शब्द हैं इसका अर्थ क्या है? तो संविधान का निर्माण भारत की जनता के द्वारा हुआ है, यही हम भारत के लोग शब्दों का अर्थ है कि भारत का जो संविधान है भारत की जनता के द्वारा किया गया है, भारतीय जनता के द्वारा किया गया है। अगला प्रश्न, संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत किस प्रकार का राष्ट्र है? भारत एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है, यानी कि भारत का कोई अपना धर्म नहीं है, लेकिन भारत सभी धर्मों का आदर करता है। संविधान संविधान में ऐसा बताया गया है कि संविधान सभी धर्मों का आदर करता है, लेकिन किसी एक विशेष धर्म को ये सपोर्ट नहीं करता है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए जो है राइट आंसर हो जाएगा। भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना आरंभ होती है। संविधान की प्रस्तावना हम भारत के लोक शब्दों से आरंभ होती है और इसीलिए यहाँ पर लौकिक सार्वभौमिकता है।
संविधान सभा में पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव कब प्रस्तुत किया गया था? 13 दिसंबर 1946 में संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया गया था पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। कौन सा संविधान संशोधन लघु संविधान यानी कि मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है? तो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट है दोस्तों, जो 1976 में किया गया था। बयालीसवां संविधान संशोधन को मिनी संविधान भी कहा जाता है क्योंकि इसके द्वारा व्यापक परिवर्तन किए गए थे संविधान संविधान में। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त न्याय शब्द अभिव्यक्त करता है। तो न्याय शब्द जो है किसे अभिव्यक्त करता है? न्याय शब्द अभिव्यक्त करता है सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय को। तो यहाँ पर ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सभी व्यक्ति पूर्णता और समान रूप से मानव हैं, ये सिद्धांत किस नाम से जाना जाता है? सार्वभौमिकता के नाम से जाना जाता है। ये सिद्धांत सार्वभौमिकता के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है कि संविधान की प्रस्तावना में वर्णित हम भारत के लोग का अर्थ क्या है? हम भारत के लोग शब्दों का अर्थ है संप्रभु शक्ति, संप्रभु शक्ति इसका अर्थ है। संविधान भारत के संदर्भ में धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव क्या है? भारतीय संविधान के संदर्भ में अगर बात करेंगे धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही अर्थ क्या होगा? तो भारत में राज्यों का कोई धर्म नहीं होगा, यही इसका सही अर्थ है। भारत में राज्यों का कोई धर्म नहीं होगा, यही इसका अर्थ है। भारत के संविधान की उद्देशिका में कितने प्रकार के न्याय की व्यवस्था बताई गई है? उद्देशिका में दोस्तों तीन प्रकार के न्याय बताए गए हैं, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, तीन प्रकार के न्याय बताए गए हैं प्रियम्बल में। भारत के संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार की स्वतंत्रता का उल्लेख किया गया है? तीन प्रकार की स्वतंत्रता का उल्लेख किया गया है। भारतीय संविधान की उद्देशिका में तीन प्रकार की स्वतंत्रताएं बताई गई हैं। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में वर्णित राष्ट्र की एकता और अखंडता का आधार क्या होना चाहिए? बंधुता की भावना होना चाहिए, बंधुता की भावना होना चाहिए। किस वाद के फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने सर्वप्रथम घोषित किया कि उद्देशिका संविधान का हिस्सा नहीं है? तो किस वाद में कहा गया था? किस वाद में कहा गया था दोस्तों? बेरूबारी यूनियन मामला था दोस्तों, बेरूबारी यूनियन मामला था जो 1960 का था, 1960 का। इसमें कहा गया था कि जो उद्देशिका है ये कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट नहीं है, संविधान का भाग नहीं है। बेरूबारी यूनियन मामला 1960 में कहा गया था। अगला प्रश्न है कि किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने धारणा प्रस्तुत की कि उद्देशिका संविधान का भाग है? उद्देशिका संविधान का भाग है, सुप्रीम कोर्ट ने किस वाद में कहा था? तो एस आर बोम्मई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया वाद था, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो प्रियम्बल है, संविधान की प्रियम्बल जो है ये कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है।
अगला प्रश्न है कि किस विवाद में सुप्रीम कोर्ट ने प्रस्तावना को भारतीय संविधान की मौलिक संरचना का भाग स्वीकार किया था? तो किस वाद में स्वीकार किया था? केशवानंद भारती वाद 1973 था, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने स्वीकार किया था कि जो भारतीय संविधान की उद्देशिका है ये मौलिक संरचना का भाग है। केशवानंद भारती वाद 1973 में ये विचार ये स्वीकार किया था सुप्रीम कोर्ट ने। यहाँ पर ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। संविधान निर्माताओं ने किस पर विशेष ध्यान दिया था? प्रस्तावना पर विशेष ध्यान दिया था, क्योंकि प्रस्तावना जो है ये संपूर्ण संविधान का एक संक्षिप्त रूप है, इसीलिए प्रस्तावना पर सबसे ज़्यादा ध्यान दिया था संविधान निर्माताओं ने। दोस्तों अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि हम जो भी वीडियो डालें उसकी नोटिफिकेशन आप तक जरूर मिले, उसकी नोटिफिकेशन आप जरूर पा सकें। डेली आपको polity की एक वीडियो मिलेगी तो आप बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आप आसानी से उन वीडियोज़ की नोटिफिकेशन पा सको। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान में हमारे राष्ट्र का उल्लेख किस या किन नामों से किया गया है? संविधान में दोस्तों भारत और इंडिया शब्द का प्रयोग किया गया है, भारत और इंडिया शब्द का ही प्रयोग किया गया है, इसके अलावा किसी और शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। प्रस्तावना का वो प्रावधान जो सभी वयस्क नागरिकों को मतदान का अधिकार प्रदान करता है क्या कहलाता है? प्रजातंत्र कहलाता है दोस्तों, प्रजातंत्र। यहाँ पर ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत के शासन की सर्वोच्च सत्ता किसमें निहित है? जनता में निहित है दोस्तों, भारत की जनता में निहित है, भारत की पब्लिक में निहित है। भारतीय संविधान के उद्देश्यों, लक्ष्यों, आदर्शों तथा आधारभूत सिद्धांतों का संबंध किससे है? आधारभूत सिद्धांतों का संबंध किससे है? तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना से है दोस्तों, भारतीय संविधान की प्रियम्बल से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान की उद्देश्य का किसका परिवर्तित रूप है? तो आप अभी पढ़ चुके हैं, नेहरू के द्वारा जो उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया गया था उसी का ही संशोधित रूप है उद्देश्य का, जो भारतीय संविधान की उद्देश्य का भारतीय संविधान में निहित है उद्देश्य का नेहरू द्वारा प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव का ही संशोधित रूप है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना किसके उद्देश्य को उद्देश्यों को प्रतिबिंबित करती है? संविधान के उद्देश्यों को प्रतिबिंबित करती हैं। संविधान में जो भी बताया गया है उसके संक्षिप्त रूप को बताया गया है संविधान की प्रस्तावना में।
लोकतंत्र का तात्पर्य है कि सार्वभौम सत्ता देश के हाथ में होगी, लोगों के हाथ में होगी, उस देश के लोगों के हाथ में होगी, यही लोकतंत्र का अर्थ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन भारत को धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है? तो संविधान की प्रस्तावना है, प्रियम्बल है, जो संविधान को एक धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है। अगला प्रश्न, भारत के संविधान के उद्देश्यों में से किस एक के रूप में आर्थिक न्याय का किसमें उपबंध किया गया है? तो आर्थिक न्याय किसमें बताया गया है? आर्थिक न्याय दोस्तों उद्देशिका और राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में बताए गए हैं, डीपीएसपी में बताए गए हैं, उद्देशिका और राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में बताए गए हैं आर्थिक न्याय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक पंथ निरपेक्ष राज्य डैश है। तो एक पंथ निरपेक्ष राज्य क्या होता है? एक पंथ निरपेक्ष राज्य जो होता है ये धर्मों के प्रति तटस्थ रहता है, ये किसी भी धर्म की बुराई नहीं करता है और ना ही किसी धर्म की बढ़ाई करता है, किसी धर्म को प्रोत्साहित भी नहीं करता है और उसकी बुराई भी नहीं करता है, यही पंथ निरपेक्ष का अर्थ होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। न्याय में सम्मिलित सभी पक्ष सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक भारतीय संविधान में किस देश से ग्रहण किए गए हैं? तो सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय जो हैं दोस्तों ये किस देश से ग्रहण किए गए हैं? ये दोस्तों रूस के देश से ग्रहण किए गए हैं, रूस की क्रांति से लिए गए हैं सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अंतर्गत भारतीय लोकतंत्र के आदर्शों को हम कहाँ देख सकते हैं? संविधान की प्रस्तावना में, प्रियम्बल में देख सकते हैं। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान की उद्देशिका में किस संशोधन के द्वारा समाजवाद, पंथ निरपेक्षता और अखंडता शब्द को जोड़ा गया था? तो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट था जो 1976 में किया गया था। इसके द्वारा समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द भारतीय संविधान की प्रियम्बल में जोड़े गए थे। भारत में धर्मनिरपेक्ष राज्य को कौन वर्णित करता है? संविधान की प्रस्तावना है जो बताती है कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान के अधिकार के स्रोत कौन हैं? भारतीय संविधान के अधिकार के स्रोत कौन हैं? तो हम भारत के लोग हैं दोस्तों, हम भारत के लोग जो हैं भारतीय संविधान के अधिकार के स्रोत हैं। अगला प्रश्न है कि प्रस्तावना में भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न घोषित किया गया है, जिसमें भारत किस प्रकार की सत्ता से पूर्णतः स्वतंत्र है? तो भारत आंतरिक और बाह्य सत्ता से स्वतंत्र है, आंतरिक और बाह्य सत्ता दोनों से स्वतंत्र है भारत। तो यहाँ पर उपयुक्त दोनों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
संविधान की प्रस्तावना के अनुसार न केवल उत्पादन व वितरण सभी साधनों का राष्ट्रीयकरण करना, वरन गरीब व अमीर के मध्य दूरी कम करना, ये वाक्य किस शब्द को वर्णित करते हैं? समाजवादी शब्द को वर्णित करते हैं। और यहाँ पर ऑप्शन ए जो है राइट आंसर हो जाएगा, समाजवादी शब्द को वर्णित करता है, समाजवादी शब्द को बताता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रस्तावना का वो कौन सा प्रावधान है जो सभी वयस्क नागरिकों को मतदान का अधिकार प्रदान करता है? मतदान का अधिकार प्रदान करता है दोस्तों गणतंत्र है। गणतंत्र है जो सभी नागरिकों को वोट देने का अधिकार प्रदान करता है, गणतंत्र है। इनमें से कौन भारत के संविधान का भाग है किंतु वो अन्य भागों से स्वतंत्र होकर उसका कोई विधिक प्रभाव नहीं है? तो उद्देशिका है दोस्तों, प्रियम्बल है, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष बताए गए हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन डी उपयुक्त सभी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व शब्द किस क्रांति से प्रेरित हैं? फ्रांस की क्रांति से प्रेरित हैं दोस्तों, फ्रांस की क्रांति से लिए गए हैं। स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व का सिद्धांत फ्रांस की क्रांति से लिया गया है। संविधान की प्रस्तावना का विधिक स्वरूप क्या है? संविधान की प्रस्तावना का विधिक स्वरूप क्या है? तो ये विशेष परिस्थितियों में लागू किया जा सकता है। संविधान की जो प्रस्तावना है दोस्तों ये विशेष परिस्थितियों में लागू की जा सकती है, यानी कि अगर संविधान का जो पार्ट है अगर कहीं पर समझ नहीं आता है तो वहाँ पर संविधान की प्रस्तावना का इस्तेमाल किया जाता है, संविधान की प्रस्तावना, संविधान की प्रस्तावना का सहारा लिया जाता है संविधान की किसी पार्ट को समझने में अगर परेशानी होती है तब। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान के निर्माणकर्ताओं का मत निम्नलिखित में से किसमें प्रतिबंधित होता है? तो उद्देशिका में प्रतिबंधित होता है, उद्देशिका प्रियम्बल में। अगला प्रश्न, हमारी प्रस्तावना में निम्नलिखित में से कौन से शब्द का अर्थ है कि व्यवहार में हम एक ही परिवार के सदस्य हैं? तो बंधुत्व का अर्थ होता है कि व्यवहार में हम एक ही परिवार के मेंबर हैं, बंधुत्व का अर्थ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के संविधान की प्रस्तावना के शुरुआती शब्द संविधान से उधार लिए गए हैं। किस संविधान से उधार लिए गए हैं? संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से उधार लिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान की प्रस्तावना में अंतिम बार कब संशोधन किया गया था? 1976 में अंतिम बार और पहली बार संशोधन किया गया था। केवल एक बार संविधान की प्रस्तावना में संशोधन किया गया है इन 1976 में फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के द्वारा, और समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता शब्द जोड़े गए थे संविधान की प्रस्तावना में।
किस केस में यह निर्णय दिया गया कि उद्देशिका संविधान का भाग नहीं है? किसमें कहा गया था? बेरूबारी केस था, 1960 का केस था दोस्तों, 1960 का केस था बेरूबारी केस, जिसमें कहा गया कि जो प्रियम्बल है ये कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट नहीं है। निम्नलिखित में से किसने संविधान सभा में उद्देश्य संकल्प को आगे बढ़ाया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने आगे बढ़ाया था। इन्होंने उद्देश्य प्रस्ताव को तेरह दिसंबर, तेरह दिसंबर 1946 को कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली में पेश किया था और आगे बढ़ाया था। अगला क्वेश्चन, संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त शब्द सेकुलर का क्या अर्थ होता है? तो सेकुलर का अर्थ क्या होता है? सभी नागरिकों को धर्म एवं उपासना की स्वतंत्रता, यही सेकुलर का अर्थ होता है कि सभी धर्म नागरिकों को धर्म एवं उपासना की स्वतंत्रता। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान की प्रस्तावना में भारत को कहा गया है? भारत को दोस्तों सर्वसत्ताधारी, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य कहा गया है संविधान की प्रियम्बल में, प्रस्तावना में। भारतीय संविधान कब अंगीकार किया गया था? भारतीय संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकार किया गया था, स्वीकार किया गया था और 26 जनवरी 1950 को क्या गया गया, लागू किया गया था दोस्तों, लागू किया गया था। 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान अंगीकार किया गया था। और 26 नवंबर को क्या मनाते हैं? 26 नवंबर को क्या मनाया जाता है? संविधान दिवस मनाया जाता है। संविधान दिवस अगर पूछा जाए कब मनाया जाता है तो याद रखिएगा दोस्तों, संविधान दिवस मनाया जाता है 26 नवंबर को और 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था भारतीय संविधान संपूर्ण तरीके से। दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक करिएगा और इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि आप डेली वीडियोस के नोटिफिकेशन आसानी से पा सकें, क्योंकि हम डेली polity के वीडियो अपलोड करेंगे और, और भी वीडियोस अपलोड करेंगे, ज्योग्राफी साइंस की वीडियोस भी अपलोड करेंगे। तो आप टेलीग्राम, तो आप Telegram Channel को भी ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि उस पर आप नोटिफिकेशन आसानी से पा सकें। और दोस्तों कमेंट बॉक्स में आप बताइए कि आपको ये वीडियो कैसे लगी एंड कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको इसका नेक्स्ट पार्ट चाहिए और अगर आपको किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। WhatsApp Channel को भी आप ज्वाइन कर लीजिए दोस्तों, WhatsApp Channel को भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा, उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।